हेलो प्रेम भैया, आज की इस वीडियो में बात करने वाले class 10 के Preboard में होने वाले सबसे बड़े मिस्टेक के बारे में, जो अभी के टाइम पर class 10 का हर एक बच्चा कर रहा है। अगर ये मिस्टेक तुम कर रहे हो यार तो 95% तुम Preboard में भूल ही जाओ, तुम्हारे 70% भी नहीं आने वाले, इस बात की मेरी गारंटी है। तो मैं तुम्हारा बड़ा भैया होने के कारण मेरे फर्ज बनता है तुम ये गलतियां करो, उनसे पहले मैं तुम्हें आके अवेयर कर दूं कि तुम्हें क्या क्या मिस्टेक्स नहीं करनी है, कौन सा रोड मैप तुम्हें फॉलो करना, सही में तुम्हें क्या करना है Preboard में अच्छे नंबर लाने के लिए। इस बात की गारंटी है। तुम गलत रास्ते में तो कहीं डाइवर्ट नहीं हो रहे हो, तुम्हें जो चीजें नहीं करनी कहीं वो तुम नहीं कर रहे हो। तो इस वीडियो में, आज की इस वीडियो में सब कुछ क्लियर कर दूंगी तुम्हें क्या करना है, नहीं करना, क्या कौन सी रिसोर्स तुम्हें फॉलो करनी है, जो कि तुम Preboard में एकदम टॉपर की कैटेगरी में आने लग जाओ। ठीक है, तो आज की वीडियो में स्टार्ट करते हैं। अभी हमारे मिड टर्म एग्जाम खत्म हुए और Preboard exam स्टार्ट होने वाले हैं। अभी मैं तुम्हें तुम में से किसी बच्चे से पूछ लूँ कि तुम्हें पता है कि तुम्हें सिलेबस तुम्हारा कंप्लीट कैसे करना है, बोलेंगे हाँ भैया हमें तो सब कुछ पता है, हमें सिलेबस कंप्लीट कैसे करना है मैं आपको बताता हूँ। सिलेबस हमें लेना है, कोई भी चैप्टर हमें ले लेना है, उसके डिटेल लेक्चर पहले हम कर लेंगे, उसके बाद क्या है हमें एनसीईआरटी लाइन बाय लाइन करेंगे एकदम, उसके बाद हम एनसीईआरटी की एक्सरसाइज करेंगे, फिर एग्जाम्पल करेंगे जैसे आप बताते हो, फिर हम आपने जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दे रखे हैं हम उसको उसको पांच साल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी लगा लेंगे। ठीक है, मैंने बोला बहुत बढ़िया भाई। फिर हमें एनसीईआरटी एग्जाम्पलर वाली जो बुक आती है उसको भी हम लगा लेंगे पूरा, क्योंकि उससे कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन बनते हैं, वो भी एग्जाम्पलर वाली बुक भी आएंगे, हमारे ट्यूशन वाले टीचर कहते हैं कि हम वो भी करेंगे, तो ठीक है भाई तुम वो भी कर लेना। फिर क्या हम कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन करेंगे, बहुत बढ़िया यार, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन फिफ्टी परसेंट करना भी जरूरी है, वो भी करेंगे हम। उसके बाद क्या करेंगे, हम पांच सैंपल पेपर भी लगा लेंगे। एंड में इतनी चीजें हम पूरी चीजें करेंगे तब जाके हमारा चैप्टर कंप्लीट हो पाएगा, सिलेबस कंप्लीट हो पाएगा, तब जाके हम 95% ला पाएंगे Preboard में। मैंने बोला बहुत बढ़िया भाई। अगर मैं तुम्हें अभी ये बात बता दूं कि तुम्हारा ये प्लान Preboard के हिसाब से पूरा पूरी गलत है, तो तुम क्या बोलोगे? तुम बोलोगे भैया कैसी बातें कर रहे हो, previous year question, sample paper, NCERT की एक्सरसाइज, एग्जांपल, क्या ये गलत कैसे हो सकता है? अभी मैं तुम्हें इलेक्ट्रिसिटी का चैप्टर देता हूं, उसके बाद तुम्हें समझ में आएगा। मान के चलो मैं तुम्हें अभी इलेक्ट्रिसिटी का चैप्टर देता हूं, मैं तुम्हें बोलता यार तुम कंप्लीट करके दिखाओ, तुम कितने दिन में करते हो कंप्लीट। तुम बोलेगे भैया हम चलो ठीक है, हम एनसीईआरटी की डिटेल में एनसीईआरटी पढ़ लेंगे, उसके बाद क्या हम एनसीईआरटी लाइन बाय लाइन करेंगे, ओम्स लॉ पढ़ेंगे, सब कुछ पढ़ेंगे, फिर हम एनसीईआरटी की एक्सरसाइज और एग्जाम्पल और न्यूमेरिकल भी बनाएंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाएंगे पांच साल के जो आपने दे रखे चैनल पर, वो भी करेंगे हम। उसके बाद क्या करेंगे, हम एनसीईआरटी एग्जाम्पल बुक से क्वेश्चन करेंगे, उसके बाद हम कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन करेंगे, उसके बाद हम पांच सैंपल पेपर भी लगा लेंगे, उसके इलेक्ट्रिसिटी के सारे चैप्टर्स के सैंपल पेपर भी हम लगाएंगे, सारी चीजें हम कर लेंगे, चैप्टर खत्म हो जाएगा। ठीक है, हमारा तुम्हारा तुम्हें पता है तुम्हारा इलेक्ट्रिसिटी का जो चैप्टर आता है जो Preboard में आएगा बोर्ड में आएगा, वो आठ नंबर से ज्यादा का नहीं आने वाला है, आठ नंबर का आने वाला है। इतनी चीजें अगर कोई बच्चा दिन दिन के दस घंटे ही पढ़ता है और इतनी चीजों को अगर कवर करता है तो उसके टोटल तुम्हें कम से कम बीस दिन लग जाएंगे, कम से कम बीस दिन लगेंगे उतनी चीजें करने में। तो हमें ज्यादा चीजों पर फोकस नहीं करना है। मेरा मेंटेलिटी कहने का मतलब, मैं तुम्हें बोल रहा हूं दिल्ली जाना है, अब दिल्ली जाना है तो दिल्ली जाने का तुम्हें रास्ता तो पता होना चाहिए तुम्हें दिल्ली कैसे जाना है। अब तुम इधर जा रहे हो, उधर जा रहे हो, कहीं और ही जा रहे हो, तुम्हें पता ही नहीं कि तुम्हें दिल्ली जाना कैसे। मैं तुम्हें बता दूंगा हाँ ऐसे ऐसे करके तुम्हें दिल्ली जाना है, तुम दिल्ली पहुंच जाओगे। यही है तुम्हारा 95%। तुम्हें दस जगह के तुम्हें दस रास्ते मिल रहे हैं, कोई बोल रहा है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाना है, कोई बोल रहा है कि ये लगाना है, वो लगाना, वो लगाना। आखिर रियलिटी क्या है, हमें करना क्या है जो 95% हमारे Preboard में एग्जाम आराम से आ जाए। देखो यार मैं तुम्हें अभी क्लियर बात करूँ, घुमा फिरा का बात नहीं करूँ। Preboard में एग्जाम में तुम्हारे तुम्हें टाइम कम मिलेगा। अभी जितना मिड टर्म में टाइम मिला तुम्हें उतना टाइम नहीं मिलेगा। अभी एक, एक महीने या तुम्हें फोर्टी डेज में Preboard एग्जाम स्टार्ट होने वाला है।
मैं तुम्हें क्लैरिटी दे रहा हूँ अभी कैसे स्टार्ट होने वाला है। अभी हम लोग देंगे डेज वर्सेस चैप्टर रूल। अभी ये कौन सा रूल है भैया डेज वर्सेस चैप्टर, मैं तुम्हें क्लियर कर रहा हूँ। तुम्हारे मैथ्स में कितने टोटल 14 चैप्टर है, साइंस में 13 चैप्टर है, सोशल साइंस में 21 चैप्टर है, ठीक है। तो 21 चैप्टर है। अब देखो तुम रियलिटी तुम पकड़ो, ठीक है। टोटल मिलाकर तुम्हारे चैप्टर कितने हो गए 48, तीनों को अगर हम लोग जोड़ देंगे तो 48 हो गए। मिड टर्म में तुम्हारे आए हैं 24 चैप्टर, जो कि आधा होता है सिलेबस, ठीक है। अभी तुम्हें और कितना करना है, 24 प्लस 24 ये 48 होता है टोटल। तो अभी तुम्हें 24 चैप्टर करने हैं। तुम्हारे Preboard exam में टाइम कितना है, Preboard exam में भैया हमारे 30 डेज है या 40 डेज, मैं मान के चलता हूँ 30 डेज है, ठीक है। उसके बाद तुम्हारे चैप्टर्स कितना है 24। अगर हम इसको कैलकुलेट करें तो ये तुम्हारा टोटल कितना आता है पता है, ये आता है 1। तो तुम्हें एक दिन मिल रहा है एक चैप्टर करने के लिए। यहां तुम इलेक्ट्रिसिटी का चैप्टर 20 दिन लगा रहे थे, तुम्हें तो मिल रहा है एक ही दिन करने के लिए। तुम कैसे करोगे यार, बता रहा हूं मैं, तुम कैसे करोगे, तुम नहीं कर पाओगे, तुम्हारा सिलेबस छूटेगा, तुम गलती करोगे। तुम क्या क्या गारंटी कि तुम इतनी चीजें करके तुम इलेक्ट्रिसिटी के 8 नंबर पकड़ लोगे, नहीं पकड़ लोगे। तो वो चीज पॉसिबल ही नहीं कि अभी हम इतनी चीजें कर पाए, टू मैनी रिसोर्सेज को फॉलो कर पाए। अभी हमारा गोल क्लियर रहना चाहिए कि हमें करना क्या है। भैया हम ये चीज कर रहे हो तो हमारे पेपर में डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाए और हम 95% स्कोर कर लें। अब बहुत बच्चे बोल रहे थे भैया पेपर लीक करने के लिए, तो भैया पेपर लीक मैं तुम्हें तुम्हारे लिए कर दूंगा, तुम्हारा भैया जब तक खड़ा है यार तुम्हें टेंशन नहीं लेनी। कोई भी पेपर में कुछ भी आ रहा है तुम्हारा भैया तुम्हारे लिए खड़ा है, तुम्हें टेंशन नहीं लेना है। बस मैं तुमसे थोड़ा सा टाइम चाहता हूँ, थोड़ा सा टाइम तुम दे दो। मैं चाहता हूँ यार जब मैं पेपर लीक करूँ तो जो भी पेपर तुम्हारे Preboard में आ रहा हो उसका 100% मैं तुम्हें बता दूं उसमें कि मतलब कोई भी क्वेश्चन 100% एक्यूरेसी रहे, जो मैं बताऊं वो पेपर में तुम्हारा आ जाए, वो मैं चाहता हूं। मैं चाहूं तो कल पेपर लीक करके दे दूं, पर क्या कि वो एक्यूरेसी तुम्हें मिलेगी नहीं मिलेगी। इसलिए हम लोग क्या करें, थोड़ा सा टाइम ले रहे हैं, हम लोग ऐसे पेपर लीक करेंगे यार, इतना जबरदस्त तरीके से करेंगे कोई उसके कॉम्पिटिशन में नहीं होगा। मैं तुम्हें बता रहा हूँ डायरेक्ट क्वेश्चन उससे छपेंगे डायरेक्ट, ठीक है। तो थोड़ा सा तुम टाइम दे दो, नेक्स्ट वीक तक तुम टाइम दे दो, तुम्हारा पेपर लीक सामने होगा, उसके लिए तुमको टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। तो इतनी चीजें हमने क्लियर कर ली। अब यहाँ पर देखो ये ये वाला तो एकदम रूल एकदम गलत है, इसको तो हमें फॉलो नहीं करना। भैया हमको फॉलो क्या करना है, चैप्टर्स भी कम है, ये भी कम है। अब तुम्हें देखो यार, तुम्हें क्या करना है, ये वाले जो सोशल साइंस के 21 चैप्टर है इसको तुम्हें अलग करना है। तो मेरी बात को समझो पहले, 21 चैप्टर 11 चैप्टर तुम्हारे पहले आ चुके होंगे, बचे तुम्हारे 10 चैप्टर। ये 10 चैप्टर तुम्हें पकड़ने, इसको तुमको अलग कर देना। मैथ का तुम्हारा टोटल 27 चैप्टर है, 14 प्लस 13 जो कि होता है तुम्हारा 27, ठीक है। 27 में तुम्हारे 14 पहले आ चुके हैं, प्लस 13 अभी आने वाले, ये 13 को तुम्हें पकड़ लेना है, पकड़ना है। दिन के 5 घंटे तुम्हें देने हैं 13 चैप्टर्स को। ये सोशल साइंस के 10 चैप्टर ये तुम्हारे 10 लेक्चर में कंप्लीट हो सकते हैं, पर ये जो 13 चैप्टर तुम्हारे साइंस और मैथ के हैं ये तुम्हारे जल्दी कंप्लीट नहीं होने वाला। पहले तुमको इनको पकड़ना। अगर तुम दिन में 5 घंटे पढ़ते हो, कैसे पढ़ना है मैं तुमको क्लियर करूं, क्या करना सब क्लियर करूंगा। पहले अगर तुम दिन के 5 घंटे पढ़ते हो या मतलब कि 7 घंटे पढ़ते हो, तो 5 घंटे तुम्हें मेजर सब्जेक्ट इनको देना, मैथ और साइंस को देना, और 2 घंटे तुम्हें लगाने हैं ये इंग्लिश वाले से, ये सोशल साइंस को, सोशल साइंस वाले सब्जेक्ट में तुम्हें 2 घंटे दे देने, ठीक है। 7 घंटे में तुम्हें इस तरीके से तुम्हें बांटना टाइम को, तुम्हें इनको मैथ और साइंस को टाइम देना पड़ेगा। पहले मैं तुम्हें क्लियर कर दूं, अगर तुम इनको टाइम नहीं दोगे, सोशल साइंस तुम आखिर में निकाल लोगे, मैथ और साइंस तुमसे नहीं निकलेंगे, ठीक है। तो पेपर लीक तुम्हारे लिए हो जाएगा, तुमको उसके लिए टेंशन नहीं लेना है। मेन प्रायोरिटी क्या है मैं तुमको ये बता दूं कि तुम्हें चैप्टर को कंप्लीट कैसे करना है, ठीक है।
अब हम लोग आते हैं सिलेबस कंप्लीटिंग रूल पे। अब देखो यार, ये जो तुम्हारा मेथड मैंने तुमको बताया, यहाँ पर जो मैंने तुम्हें क्लियर किया, इतनी चीजें मैंने तुमको बताई, ये चीजें तुम्हारी बोर्ड एग्जाम में बिल्कुल वैलिड है। बोर्ड एग्जाम के लिए तुम्हें इतनी चीजें कर लोगे, पर उसके लिए तुम्हें पहले सिलेबस को पकड़ना होगा। देखो यार, मेरा ये चीज मानना ना कि एक चैप्टर को डेप्थ में करने से अच्छा तुम सिलेबस, पूरा सिलेबस ऊपर ऊपर कर लो। ये मैं नहीं कर रहा, मेरे, मेरे पांच सालों का एक्सपीरियंस कह रहा है। तुम सिलेबस को मतलब एक चैप्टर को बहुत ज्यादा अच्छे से करने से अच्छा, स्ट्रॉन्ग करने से बेटर है कि तुम पूरा सिलेबस ऊपर ऊपर कर लो। सिलेबस कंप्लीट होना मैटर है, तुम कितना अंदर में कर रहे हो, कितना न्यूमेरिकल लगा रहे हो, ये कुछ, ये कोई नहीं देख रहा, पर तुम सिलेबस तुम्हारा कितना कंप्लीट पता चलेगा तुम्हें कुछ आ ही नहीं रहा। हमारे साथ Preboard में कुछ कुछ चैप्टर छूटे हुए थे, वॉल्यूम सरफेस एरिया मुझे आता ही नहीं था Preboard में, अब मैं क्या करूं बोलूं, फिर भी सेवेंटी परसेंट में ले आया। तो ये चीजें नहीं होनी कि तुम्हें कुछ आता ही नहीं, तुम जीरो ही हो बिल्कुल भी एकदम, तो वो चीजें तुम्हारे साथ नहीं होनी चाहिए। ये बात की क्लैरिटी तुम रख लो। ऊपर ऊपर होना, कोई चैप्टर को डेप्थ में करने से अच्छा तुम सारे चैप्टर्स को ऊपर ऊपर कर लो, ये चीज तुम ध्यान में डालो, ठीक है। तो ये डेप्थ वाला कंसेप्ट तो हम अभी के लिए क्लियर काट ही देते हैं। तुम्हें ये बोर्ड एग्जाम में ये कंसेप्ट लगाना है, क्या लगाना नहीं लगाना, मैं तुमको क्लियर। अब Preboard में भैया हमें क्या करना है, देखो यार Preboard में तुम्हें एकदम क्लियर रहना, रास्ता मैं तुम्हें क्लियर बता रहा हूँ कि तुम्हें करना क्या है, रियलिटी में तुम्हें फॉलो क्या क्या चीजें करनी है, ठीक है। अब देखो यार Preboard जिसका, जिसके, जिसके पास Preboard में टाइम है पहले वो देख लो। पहली चीज है तुम्हें क्या करनी है, एनसीईआरटी की बुक ले लेनी है। उसमें से क्या करना तुम्हें एनसीईआरटी की बुक्स, मैं तुम्हें इसीलिए बोल रहा हूँ कि एनसीईआरटी की नई वाली बुक लोगे ना, तुम्हें टॉपिक नजर में रहेगा कि हाँ टॉपिक नजर, तुम्हें उसे पढ़ना नहीं, मैंने बोला तुम लाइन बाय लाइन पढ़ो, ये कंसेप्ट सबसे फालतू है लाइन बाय लाइन पढ़ना, ये तो तुमको कभी भी नहीं करना है, ठीक है। बच्चे बोलते हैं लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे, बहुत कोई बोलते हैं लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे, वो एकदम गलत है, कॉन्सेप्ट ही नहीं है, उसको हटा ही दो, तुम लाइन बाय लाइन तो भूल ही जाओ। अब तुमको क्या करना, टॉपिक्स लेना, उसके बाद तुम्हें एक वन शॉट लेक्चर उठा लेना। यहाँ हमने क्या करना, डिटेल लेक्चर के बारे में बात की, डिटेल लेक्चर नहीं लेना है हमें, क्या करना, थोड़ा वन शॉट भी ऐसा नहीं कि मतलब खत्म वाला वन शॉट, वन शॉट तुम्हें लेना है कि एकदम वन आवर के करीब रहे और थोड़ा अच्छा रहे, डिटेल में रहे। मैं, मैंने तुम्हें एनसीईआरटी इसलिए नहीं बोली कि तुमको दस मिनट का वन शॉट का ही नहीं उठा लो और तुम बोलोगे भैया हमने चैप्टर ही उड़ा दिया, वो चीजें नहीं होनी चाहिए। तुम ऐसा वन शॉट लो जिसमें एनसीईआरटी के टॉपिक्स, न्यू एनसीईआरटी के टॉपिक्स का, जैसे ओम्स लॉ है तो ओम्स लॉ सारी, सारे ओम्स लॉ उसमें कवर होने चाहिए। ओम्स लॉ कवर है, फैक्टर अफेक्टिंग रेजिस्टेंस का कवर है, टोटल वीआई ग्राफ कवर हो रहा तुम्हारा, और भी रेजिस्टिविटी का कवर है, जो भी टॉपिक्स है तुम्हारे इलेक्ट्रिसिटी में सारे तुम्हारे कवर होने चाहिए। ये तुम एनसीईआरटी बुक से जज करते रहो कि सारी चीजें तुम्हें बता रही कि नहीं वो। और तुम एक काम करते रहना, तुम वन शॉट लेक्चर्स के दौरान नोट्स अपने बनाते रहना, ये नोट्स तुम्हें बहुत काम आएंगे। ये नोट्स अगर तुम बनाओगे, इस वीडियो में भी जो जो, जो बातें मैं बता रहा हूँ तुम एक कॉपी में नोट कर लो, पहले मैं तुमको क्लियर कर दूं, तुम बाद में जाकर भूल जाओगे, ठीक है, तुम तुम क्लियर कर लो। तुम्हें नोट्स तुम्हें बनाते रहने, अगर तुम नोट्स बनाते रहोगे तो वही नोट्स तुम्हारे प्रिपरेशन में काम आएंगे। जब तुम्हारा Preboard का पेपर होगा तो वही नोट्स को रिवाइज करके तुम पेपर देने जा सकते हो और अच्छे नंबर ला सकते हो। Preboard अभी तीन चार होने वाले हैं, तो धीरे धीरे करके तुम अपनी प्रिपरेशन को तेज करोगे। मैं पहले चाहता हूं कि तुम प्रिपेयर रहो सही तरीके से, तुम्हारा सिलेबस पहले खत्म रहे, सिलेबस खत्म हो जाएगा ना तो तुम एग्जाम्पलर भी कर लोगे। बहुत बच्चे बोलते हैं भैया हमें एग्जाम्पलर भी करना है क्या, अभी एग्जाम्पलर करने की कोई नीड नहीं है, ठीक है, अभी एग्जाम्पलर करने की कोई नीड नहीं है, ठीक है। पहले मैं क्लियर कर दूं, तुम ये सारी चीजों को कर लोगे, सैंपल पेपर भी लगा लोगे कॉम्पिटेंसी बेस्ड पर, पहले तुम सिलेबस तो कंप्लीट करो अपना, ये इंपॉर्टेंट है।
ठीक है। अब देखो यार तुम्हें क्या करना है, ये नोट्स बना लेने हैं। अगर तुम क्या करते हो एनसीईआरटी के टॉपिक्स के वन शॉट के साथ अगर तुम ये नोट्स कर लेते हो, तुम्हारा चैप्टर 90% मेरे को लगता है कि कंप्लीट हो चुका है, 90% मतलब कि थ्योरी बेसिस पर। अभी हम न्यूमेरिकल बेसिस पर नहीं जाना, 90% इतना कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब ये 10% अगर तुम्हारे पास टाइम है तो तुम यहाँ पर कूद जाओ एनसीईआरटी के एग्जाम्पल में, एग्जाम्पल रहते हैं तुम्हारे सॉल्व, तुम एग्जाम्पल में कूद जाओ, एग्जाम्पल को सॉल्व करना शुरू कर दो, देख देख के जो सॉल्व रहते हैं एनसीईआरटी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट आते हैं। एनसीईआरटी के एक्सरसाइज से ज्यादा इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, ठीक है। तो एग्जाम्पल को सॉल्व करना तुम्हें, एग्जाम्पल को सॉल्व करने के बाद ये रहा तुम्हारा एक्सरसाइज, तुम एक्सरसाइज में बनता है ठीक है, नहीं बनता यूट्यूब में सोल्यूशन है, एक्सरसाइज करना। उसके बाद उसके बाद एनसीईआरटी के साइंस में इंटेक्स्ट क्वेश्चन रहते हैं, उससे भी क्वेश्चन बनते हैं, तो वो भी तुम ध्यान में रखना, इंटेक्स्ट क्वेश्चन भी तुम्हें करने हैं। तो इतनी चीजें, ये तीन चीजें तुम करनी, अगर ये दो चीजें तुमने कर ली तुम्हारा चैप्टर खत्म। ये दो चीजें अगर नोट्स बना लिए इस तरीके से और ये दो चीजें कर ली, ये चैप्टर सिलेबस कंप्लीटिंग रूल है, बहुत ही कारगर रूल है, मैं तुमको बता रहा हूँ। हम लोग क्या करते रहे, इसको ट्वेल्थ की प्रिपरेशन में यूज करते थे, मैं तुमको क्लैरिटी बता रहा हूँ वन शॉट का यूज करके। तो ये बहुत ही क्लैरिटी वाला रूल है। ये सारी चीजें ना, ये, ये पहले चैप्टर कंप्लीट हो जाएंगी तो ये सारी चीजें अच्छी लगती है। मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दे रखे हैं, ये बहुत काम की चीज होती है, पर अभी इसका कोई रोल नहीं है, अभी Preboard में इसका रोल नहीं है। मैं तुमको क्लियर कर दूं, जो बच्चे मेरे को रेगुलर देखते हैं मैं तुमको बता दूं, अभी इसका कोई ज्यादा रोल नहीं है। एनसीईआरटी एग्जाम्पल का रोल नहीं, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन, अब तुमको आगे कॉम्पिटेंसी बेस्ड ये तो जरूरी है, तो Preboard में आने वाला है। अब मैं तुमको क्लैरिटी कर रहा हूँ क्या करना है तुमको। अब तुम्हें कर लेना सीबीएसई का सैंपल पेपर। सीबीएसई का सैंपल पेपर देखो यार, पैटर्न Preboard में एकदम वही रहेगा। लिंक मैं तुम्हें डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, सारे सब्जेक्ट के सीबीएसई के सैंपल पेपर फ्री बिल्कुल, ठीक है, लिंक तुम्हारे लिए डिस्क्रिप्शन में। अब सीबीएसई के सैंपल अगर तुम इतना कर लेते हो और सीबीएसई के सैंपल पेपर सॉल्व कर लेते हो, भाई तुम्हारा Preboard का प्रिपरेशन हो गया, तुम्हें अभी कुछ नहीं करना, बस तुम्हें सिर्फ इतनी चीजें कर लेनी है Preboard के लिए। उसके बाद मैं पेपर लीक कर दूंगा, फिर तो तुमको पता ही है कि तुम पेपर लीक कर दूंगा, उसके बाद तो तुम टॉप करने वाले, तुमको कोई रोक पाएगा नहीं फिर। तो इतनी चीजें अभी तुम्हें करके रखनी है। अगर तुम्हारा पेपर पहले भी है तो तुम पेपर को देकर आओ, एकदम जबरदस्त तरीके से देकर आओ। अभी मुझे पता है पेपर में टाइम है, पहले तुम्हें ये मार्जिन, ये तीन चीजें मैंने तुम्हें बताई है। तुम एनसीईआरटी को, एनसीईआरटी के टॉपिक्स वन शॉट के साथ तुम्हें पहले कंप्लीट पहले चैप्टर कंप्लीट करना जरूरी है, क्योंकि अगर तुम चैप्टर कंप्लीट नहीं करोगे तो तुम्हें, तुम्हें क्या है, एक्सरसाइज और एग्जांपल तुमसे बनेंगे नहीं, एक्सरसाइज और इंटेक्स्ट क्वेश्चन, ये तीन चीजें अगर तुम बना लेते हो एनसीईआरटी की, एक्सरसाइज, एग्जांपल और इंटेक्स्ट क्वेश्चन। मैथमेटिक्स के बारे में बात करो सिर्फ एक्सरसाइज एग्जांपल है, साइंस में इंटेक्स्ट क्वेश्चन भी और एक्टिविटीज पे थोड़ा ध्यान देना, ठीक है। इतनी चीजें अगर तुम कर लेते हो भाई, तुम सच बता रहे हो, तुम एकदम टॉपर की कैटेगरी में आने लगे, क्योंकि एनसीईआरटी बेस है, एनसीईआरटी से क्वेश्चन बनेंगे, तो ये क्वेश्चंस को तुम्हें ध्यान में रखना है, ये टॉपिक्स को तुम्हें ध्यान में रखना है। ये दो चीजें तुम कर लेते हो syllabus तुम्हारा खत्म। अब तुम्हें क्या करना, सीबीएसई का सैंपल पेपर इसलिए इंपॉर्टेंट है कि बहुत टीचर क्या करते हैं उसको डायरेक्ट दे देते हैं Preboard में, तो ये चीजें इंपॉर्टेंट है। तुम बहुत टीचर क्या करते हैं क्वेश्चन नहीं बनाते, उसको डायरेक्ट दे देते हैं, तो चांसेस हाई रहते हैं। मैं नहीं बोल रहा कि पूरा ही पेपर तुम्हारा आ जाएगा, ये ये भी मिसकंसेप्शन है कि तुम सोचोगे कि भैया पूरा सीबीएसई का सैंपल पेपर हमारे आ जाएगा Preboard में, ये गलत बात है, ये सोचना थोड़ा गलत है। क्वेश्चंस आएंगे थोड़े मोड़े, मतलब कि क्वेश्चन आएंगे 50% 40% इस तरीके से आएंगे। पूरा तुम्हारा सीबीएसई का सैंपल पेपर छपने वाला नहीं, उतने भी टीचर तुम्हारे अच्छे नहीं है, उनको पता है कि बच्चों के पास रहता है सीबीएसई का सैंपल पेपर, तो आएंगे, लेकिन ऐसा नहीं कि पूरा ही आ जाएंगे, किसी किसी स्कूल में ज्यादातर आएंगे, लेकिन मार्जिन तुम लेकर रखो, ऐसा नहीं कि तुम्हें सिर्फ सीबीएसई का सैंपल पेपर पढ़ा, तुम चैप्टर नहीं देखो यार, चैप्टर अगर तुम पढ़ के रखोगे वही तुम्हारी पावर रहेगी। मेरा काम तुम्हें समझाना है, यही रियलिटी तुमको बताना है। ये चैप्टर तुम कर कर गलती तुम नहीं करना, अभी इतनी चीजों में आगे इस टाइम बर्बाद होगा। अगर तुम, मैंने जो तरीका बताया, अगर तुम इसका इस तरीके से करते हो, साइंस के भी चैप्टर करते हो तो मैक्सिमम दो दिन तुम्हें लगेंगे, मैक्सिमम दो दिन लगेंगे। मैथ वाले चैप्टर में हो सकता है तीन दिन लग जाए। ये अगर तुम करते हो यार तो थर्टी डेज में तुम्हारा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। हो सकता है तुम्हारे Preboard में फोर्टी डेज हो, फिफ्टी डेज हो, मुझे नहीं पता, लेकिन जितनी जल्दी तुम कर पाओ उतनी जल्दी तुम कर लेना, ठीक है। और तुम्हें टाइम टेबल वीडियो चाहिए तो यार ये टाइम टेबल वीडियो तुम्हें दिख रही होगी, ये टाइम टेबल वीडियो तुम क्लिक करके देख सकते हो, बहुत ही बेहतरीन video time table pre board के लिए बहुत ही बेहतरीन है, तुम इसको देख सकते हो क्लिक करके। मिलते हैं हम लोग किसी और वीडियो में, टाटा, ठीक है।